गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम ट्वेल्थ क्लास की यूनिट टू का सेशन सेकंड करेंगे, ठीक है? यूनिट टू जैसे आपको पता ही है नॉन स्टोर रिटेलिंग है। नॉन स्टोर रिटेलिंग में सेकंड सेशन आता है हमारा E-Marketing, ठीक है? नॉन स्टोर रिटेलिंग आपको पता ही है, जिसमें कोई फिजिकल प्लेस नहीं होती, विदाउट फिजिकल प्लेस कोई भी प्रोडक्ट को सेल करना, ठीक है, वो सब नॉन स्टोर रिटेलिंग होता है। फॉर एग्जांपल हॉकर्स हो गए, ठीक है, ऑनलाइन स्टोर हो गए, फ्लिपकार्ट अमेजन हो गए, ये सब नॉन स्टोर रिटेलिंग की एग्जांपल है। इसमें हमारा सेकंड सेशन आता है E-Marketing. E-Marketing में बेसिकली मार्केटिंग वर्ड से आप क्या समझते हो? मार्केटिंग मार्केटिंग वर्ड बेसिकली से हम ये अंडरस्टैंड करते हैं कि किसी भी चीज़ की प्रमोशन करनी, ठीक है। मार्केट में कोई भी न्यू प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है, सपोज लेज ने अपना न्यू वेरिएंट इंट्रोड्यूस कर दिया, तो वो उस वेरिएंट को आ, कैसे इंट्रोड्यूस करेगी मार्केट में सबसे पहले, ठीक है, कस्टमर को बताएगी कि हाँ भी ये मेरा न्यू फ्लेवर आया है, आप इसको ट्राई कीजिए, टेस्ट कीजिए, तो वो सब जो है वो मार्केटिंग के अंडर आता है। सेम इंटरनेट के थ्रू मार्केटिंग करनी, इंटरनेट के थ्रू मार्केटिंग कैसे करनी, ईमेल्स के थ्रू कर सकते हैं हम, ठीक है, जैसे सोशल साइट्स हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, इनके थ्रू मार्केटिंग कर सकते हैं, या यूट्यूब पे आपने देखा होगा एड्स चलती हैं, उनके थ्रू मार्केटिंग करना, प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करना, इवन कस्टमर को परचेज इंक्रीज करनी, ठीक है, ताकि कस्टमर अवेयर हो प्रोडक्ट के बारे में और वो खरीदे। सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसमें बनता है वो objective of E marketing. E marketing के ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं? इसमें फर्स्ट पॉइंट है one to one approach. The targeted user typically browse the internet alone, ठीक है, वन टू वन अप्रोच कर सकती हो, सिंगल एक ही पर्सन के साथ आपने अगर मार्केटिंग करनी है तो उसके साथ भी मार्केटिंग कर सकती हो, स्पेसिफिक इंटरेस्ट के साथ मार्केटिंग कर सकती हो, एक ज्योग्राफिकल एरिया, सपोज आपने पंजाब के लुधियाना एरिया में मार्केटिंग करनी है तो E-Marketing के थ्रू आप सिर्फ लुधियाना के पीपल को ही अपने प्रोडक्ट को शो कर सकती हो। और उस प्रोडक्ट में से सपोज आपने देखना है कौन कौन से पर्सन लेज खाते हैं, ठीक है, तो उन पर्सन को ही आप मार्केटिंग करोगे अपना प्रोडक्ट। कौन डिफरेंट कंटेंट बाय चॉइस और ऑटोमेटेड कंटेंट, ठीक है, चॉइस के थ्रू कस्टमर की चॉइस, हर कस्टमर की चॉइस अलग होती है, तो उसकी चॉइस के अकॉर्डिंग आप उसे मार्केटिंग कर सकते हो, अच्छी अपने प्रोडक्ट को डिस्क्राइब कर सकते हो। सेकंड है types of email in marketing. Email marketing क्या होती है, ईमेल के थ्रू मार्केटिंग करना, ठीक है, तो बेसिकली टू टाइप्स होती हैं इसमें।
फर्दर स्लाइड में डिस्कस करते हैं हम कौन कौन सी स्लाइड ईमेल मार्केटिंग होती है। फर्स्ट आएगी इसमें ट्रांजैक्शनल ईमेल मार्केटिंग, ठीक है। कोई भी आप प्रोडक्ट बाय कर रहे हो जब, ठीक है, परचेज कर रहे हो या ऑर्डर कर रहे हो कोई भी प्रोडक्ट, तो ऑर्डर करते ही आपको एक मैसेज आ जाता है। फ्लिपकार्ट पे, अमेजन पे आपने देखा जब भी आप ऑर्डर करते हो तो साथ के साथ आपको मैसेज आता है, वो ट्रांजैक्शनल ईमेल होती है। डायरेक्ट ईमेल जो होता है वो sending an email solely to communicate a promotional message. आपने देखा आपको ईमेल आती रहती है किसी ना किसी प्रमोशनल मैसेज, जब भी आप कोई भी चैनल सब्सक्राइब कर देते हो तो उसकी आपको ईमेल आनी शुरू होती है कि इस पर्टिकुलर साइट ने ये प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया है, वो डायरेक्ट ईमेल्स होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एडवांटेजेस ऑफ E-Marketing. कौन कौन से एडवांटेजेस होते हैं E-Marketing के? In any business organisation advertising cost constitute a major expense. Advertising की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप टेलीविज़न भी एडवर्टाइजिंग करें, ठीक है, या हम नॉर्मली बैनर लगाएँ, पैम्फलेट करें, तो उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो E-Marketing इंटरनेट के थ्रू एडवर्टाइजिंग करना बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है, और इवन लो कॉस्ट में हो जाती है। और इवन सेम जो आपने प्रीवियस पॉइंट पढ़े ऑब्जेक्टिव में कि वन टू वन कर सकते हैं, चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, ज्योग्राफी में कर सकते हैं, ये सब इसके एडवांटेजेस हैं। नेक्स्ट डिसएडवांटेज। अब अगर कुछ एडवांटेजेस हैं तो उस चीज़ के कुछ डिसएडवांटेज भी होंगे। Disadvantage basically major barrier to new entrance in the global market, ठीक है। जो भी न्यू एंट्रीज हो रही हैं, न्यू कंपनीज आ रही हैं जो मार्केट इंट्रोड्यूस करती हैं, वो एक ग्लोबल चैलेंजेस है। Second, electronic media limited by the ability of the consumer to assess the use of internet services. ये सिर्फ उन्हीं पर्सन के लिए होगी जो इंटरनेट सर्विसेज यूज़ करते हैं। जो पर्सन इंटरनेट सर्विस यूज़ नहीं कर सकते, जैसे विलेज एरिया में कई जगह पे इंटरनेट नहीं है, अगर आप यूपी साइड जाओ तो कई जगहों पे इंटरनेट नहीं है, तो उन पीपल तक आप अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करा सकते। नेक्स्ट ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, seven C's of E-Marketing, ठीक है। सेवन सीज कौन से हैं? पहला है contract. The E-Marketing first goal is to communicate a core promise for a truly distinct value proposition appealing to the target customer. Target customer के साथ कॉन्टैक्ट करना, ठीक है। Then content, content क्या है, आप किस चीज़ को रिप्रेजेंट करना चाहते हो, जो जो आपने कंटेंट क्या रखना है, ठीक है। लेस का कौन से वेरिएंट को करना चाहते हो, कंस्ट्रक्शंस होगी और कम्युनिटी होगी, किस कम्युनिटी के साथ आपने डील करनी है, ठीक है, किस कम्युनिटी को अपना मार्केटिंग को प्रमोशन करनी है। कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन क्या होनी चाहिए, through online behaviour profiling advertising have known for some time for behaviour targeting, ठीक है। प्रोफाइलिंग आपने ब्रांड प्रमोशन करना है या प्रॉफिट को देख के करना है तो वो चीज़ इसमें आएगी। नेक्स्ट कन्वर्जेंस एंड कॉमर्स, ठीक है, ब्रॉडबैंड रीचेज the masses.
नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफरेंस बिटवीन ट्रेडिशनल मार्केटिंग और E-Marketing में क्या डिफरेंस होता है। ट्रेडिशनल मार्केट जो है वो वन साइडेड होती है, ठीक है, एक टाइम मार्केटिंग करती तो वो चलती रहती है। बट E-Marketing जो कि interactive use of communication and direct consumer contact received, consumer से कॉन्टैक्ट का रिसीव्ड भी हमें मिलता है, ठीक है। Cost, E-Marketing cost less होती है, ट्रेडिशनल मार्केटिंग ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। ट्रेडिशनल मार्केटिंग की जो रेंज है वो लिमिटेड है, अगर मैंने बैनर एक जगह पे लगाया तो जितने पर्सन पास ऑन कर रहे हैं सिर्फ वही देखेंगे। बट E-Marketing में मैं रेंज बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, बहुत ज़्यादा पर्सन, अ, रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी पॉइंट आप रीड आउट कर लीजिए इसमें। नेक्स्ट स्लाइड्स में मैंने हिंदी में दे रखे हैं, सेम यही क्वेश्चन हिंदी में आएँगे सो दैट आप बेटरली अंडरस्टैंड कर सको। अगर इंग्लिश में अंडरस्टैंड करने में डिफिकल्ट हो रही है तो मैंने ये हिंदी के स्लाइड्स बनाई हैं ताकि आप हिंदी में रीड आउट करके उसका मीनिंग ईजिली अंडरस्टैंड कर पाओ, ठीक है। क्योंकि मैंने काफ़ी शॉर्ट्स में आपको, अ, डिफाइन करे हैं, अ, पर्टिकुलर पॉइंट्स में, एलैबोरेट नहीं कर पाया। और जो भी इंग्लिश में जितने भी क्वेश्चन लिखे हैं वो सब आप अपनी फेयर नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए।